हेलो गुड मॉर्निंग फ्रेंड, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। स्वागत है दोस्तों आप सभी लोगों का आपके अपने ही चैनल Cric11 Prediction में। दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं वुमेन्स एशिया कप का जो मुकाबला चल रहा है, इसका मैच नंबर थर्ड खेला जाएगा, जो कि होता हुआ दिख जाएगा Malaysia women's versus Thailand women's के बीच में है। अब कौन सी टीम आज का मैच को विन कर सकती है, कौन से खिलाड़ी आप लोगों को विन करवा सकते हैं, कैप्टन वाइस कैप्टन किसको बनाना है, टीम का कॉम्बिनेशन किस प्रकार से बनाना है, खिलाड़ी कौन से आप लोगों को टीम में लेके चलने हैं, कौन खिलाड़ी किस प्रकार का रिसेंट फॉर्म वगैरह रखता है, ए टू जेड जितनी भी चीज़ें आप लोगों को सब एक सिंगल वीडियो में मालूम चलने वाली है अगले दस मिनट में। तो बस वीडियो में आप लोग बने रहिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैच डिटेल की बात करते हैं तो बीस जुलाई को दो बजे दोपहर में आप लोगों को ये मुकाबला श्रीलंका डम्बुला के ग्राउंड पे होता हुआ दिख जाएगा। अगर देखो इस ग्राउंड का रिकॉर्ड बताऊं तो दो मैच खेले गए हैं, जहां पे एक मैच को फर्स्ट बैट करने वाली टीम ने और एक मैच यहां पे चेजिंग साइड ने विन किया। तो दो मैच दिखा रहे हैं, या तो हो सकता है यहाँ पे तीन मैच खेले गए हैं, स्टेट्स वाले भाई ने थोड़ी सी गड़बड़ कर दी है। हाँ, कल के यहाँ पे कुछ मैचेस, दो मैचेस हुए हैं जो कि मैं आप लोगों को दिखाना चाहूँगा। देखिएगा यहाँ पे कल दो एशिया कप के मैचेस खेले गए हैं, एक यूएई वुमेन का था, एक पा-, पाकिस्तान इंडिया वुमेन का था। तो फर्स्ट मैच, मैच को चेजिंग साइड ने विन किया, सेकंड मैच को भी चेजिंग साइड ने विन किया। तो अगर इसके बेस पे देखा जाए तो दो मैच हुए हैं और दोनों मैच अभी चेजिंग साइड ने ही यहाँ पे विन की है। हेड टू हेड पिछले पाँच सालों में देखिएगा दो मैच हुए हैं जहाँ पे दोनों थाईलैंड वुमेन्स की ही टीम ने मैच को विन किया है। अब देखो यहाँ से असली वीडियो स्टार्ट होती है, बिल्कुल भी आप स्किप मत करना। बात करते हैं क्या कुछ संभावित ग्यारह हो सकती है मलेशिया वुमेन्स की विथ रिसेंट फॉर्म। तो यहाँ पे आप लोगों को वान जूलिया जो कि इनकी विकेट कीपर खिलाड़ी हैं, फॉर्म की बात की जाए तो बिल्कुल कोई खासा फॉर्म नहीं है, लेकिन एक चीज़ का ध्यान रहना चाहिए। अगर यहाँ पे देखो ये छोटी टीमें हैं, मैं वुमेंस क्रिकेट में ना England, Australia, India, New Zealand, South Africa, ये कुछ टीमें हैं जिनको कि मैं बड़ी टीमें मानता हूँ। बाकी ये एसोसिएट नेशन टाइप की टीमें हैं जो कि थाईलैंड वुमेन हो गई, यूएई वुमेन हो गई, नेपाल वुमेन हो गई। तो यहाँ पे अगर कोई खिलाड़ी पंद्रह बीस भी करता है ना तो वो अच्छा खासा परफॉर्मेंस दे रहा है, इस चीज़ का ध्यान रहे। तो यहाँ पे देखिएगा वैसे फॉर्म की बात की जाए कुछ खासा फॉर्म नहीं है, लेकिन आप लोगों को जब बैटिंग आएगी बारह तेरह चौदह करके दे सकती है, प्लस विकेट कीपरिंग करेंगे तो एडवांटेज मिल सकता है। हेड टू हेड में देखिएगा ज़्यादा कुछ की नहीं, चार मैच में पाँच रन किए, एक एक की औसत है मात्र। और स्टेट्स टी ट्वेंटी में छाछठ मैच में सात सौ उनासी रन है, तेरह की औसत है। फर्स्ट इनिंग में इनकी तेरह की औसत है, सेकंड इनिंग में भी लगभग तेरह की ही औसत है। तो इस प्रकार से रिसेंट फॉर्म और पूरा head to head venue data सब कुछ लिखा हुआ है, लेकिन मैं जनरली फोकस करूंगा सिर्फ रिसेंट फॉर्म पे, ठीक है। तो विकेट कीपर में ये एक अच्छी विकेट कीपर हो सकती हैं जो कि ओपन करने वाली हैं, तो आप टीम में इन्हीं को ट्राई करके चल सकते हो। उसके बाद देखो विनफील्ड दुर्गेसम जो कि इनकी कैप्टन है, रिसेंट फॉर्म देखिएगा बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों करने वाली हैं। तो हम लोगों को टीम में ऐसे ही खिलाड़ी पे ही फोकस करना है जो कि हम लोगों को दोनों तरफ से पॉइंट दे सकता है। रिसेंट फॉर्म डिसेंट सा है, बहुत अच्छा नहीं कहेंगे अगर एक अड़तालीस रनों की पारी छोड़ दी जाए तो, ठीक है। कंटिन्यूसली उन्होंने उतना विकेट भी नहीं निकाला है, लेकिन दोनों काम करेंगी बैटिंग बॉलिंग, इस बेस पे इंपॉर्टेंट है।
एल एस हंटर की देखो पारी, यहाँ पे एक उनहत्तर, यहाँ पे एक अड़सठ रनों की, बाकी तीन फ्लॉप पारियाँ देखने को मिल रही हैं। बैटिंग सेक्शन में ये एक अच्छी बैट्समैन आप लोगों के लिए हो सकती है, इस चीज़ का ध्यान रखना। मास इल्सा की बात करते हैं, बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों करने वाली है टीम में, आप चाहो तो कंसीडर करके चल सकते हो। उसके बाद नीचे देखिएगा माहिरात इज़्ज़त इस्माइल, नाम बहुत टफ टफ है, तो ये भी खिलाड़ी बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों करेंगे, फॉर्म भी अच्छा खासा एक मैच में तो पाँच विकेट भी निकाल के आ रही हैं, तो ये भी इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं, टीम में ज़रूर लेके चलना है। अलीना हम हमीजिया हासिम की बात करते हैं, रिसेंट फॉर्म आपके सामने है, उतना देखो विकेट निकाली नहीं है, लेकिन बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे तो इस वजह से मैं कहूँगा कि ये इंपॉर्टेंट हो सकती हैं। बाकी एक और विकेट कीपर है आयना नाजवा, I think ये खेलेंगे भी तो उतना कोई खासा खिलाड़ी है नहीं, ड्रॉप करके चल सकते हो। ऐसा इलेसा की बात करते हैं, बॉलिंग करती हैं, अच्छी बॉलर हैं, ठीक है। दो मैच में हेड टू हेड में दो विकेट इनके नाम है, ओवरऑल सैंतालीस मैच में पैंतीस विकेट इनके नाम है टी ट्वेंटी में। तो देखा जाएगा, सिचुएशन भी डिपेंड करेगा, क्योंकि अगर मैं आपको तेरह चौदह खिलाड़ी इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ तो इकट्ठे तो हम सबको ले नहीं सकते, ग्यारह से ज़्यादा खिलाड़ी तो रखना अलाउड होता नहीं है। तो थोड़ा सा सिचुएशन भी डिपेंड करती है कि किसकी टीम फर्स्ट बैट बॉल कर रही है। नूर आइसस की बात करते हैं, कुछ खासा फॉर्म नहीं है, ड्रॉप करके चलना है। नूर अली अलीना नता नत्सिया की बात करते हैं, ठीक है। रिसेंट में पाँच मैच में से सिर्फ दो ही विकेट निकाल पाई हैं। ओवरऑल देखिए छप्पन मैच में अट्ठाईस विकेट है, तो उतना कोई विकेट टेकर नेचर की बॉलर है नहीं। और बाकी धनुश्री मुनान की बात करते हैं, कोई खासा फॉर्म है नहीं। टी ट्वेंटी में तेरह मैच में तेरह मैच खेल के छः पारी में मात्र बॉलिंग की है, जहाँ पे चार विकेट निकाल पाई हैं। बाकी जो खिलाड़ी बेंच पे हैं आप उनका डेटा चाहो तो देख सकते हो। चलो बात करते हैं एक और पड़ोसी देश थाईलैंड वुमेन की तरफ से। तो यहाँ पे नाताया बुचतम इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है, इनफैक्ट लोग इनको सीवीसी बना के लाएंगे, लेकिन इनसे इंपॉर्टेंट खिलाड़ी मैं अभी आपको इनके टीम में एक और बताने वाला हूँ। अच्छी खिलाड़ी है, टीम में तो ले ही के चलना है क्योंकि बैटिंग बॉलिंग दोनों करके देने वाली है। बाकी सुवान खीटू की बात करते हैं, कुछ खासा नहीं है, ड्रॉप करके आप चल सकते हो। उसके बाद नमत कोचरुन की जो भी नाम है आप देख लेना, यहाँ पे देखो एक छत्तीस एक इकतीस, बाकी सारी टोटली फ्लॉप पारियाँ देखने को मिल रही हैं। वैसे चौबीस की टी ट्वेंटी में इनकी औसत है चौदह सौ पाँच रन है, ठीक है, ये टी ट्वेंटी का रिकॉर्ड है। बाकी फर्स्ट इनिंग सेकेंड इनिंग का भी यहाँ पे रिकॉर्ड लिख दिया है। और नानत चीचान की बात करते हैं, इनको भी ड्रॉप ही करके चलना है। उसके बाद देखिए चिंडा सुतरुंग, इनका फॉर्म बहुत अच्छा है, एज अ बॉलर इन्होंने बहुत ज़बरदस्त फॉर्म दिखाया है, दो विकेट निकाल रही हैं, बहुत बड़ी बात है वुमेंस क्रिकेट में, क्योंकि इकॉनमी वगैरह के भी यहाँ पे पॉइंट मिलते हैं। और स्कोरिंग पैटर्न की बात की जाए तो 120, 100 रन से लेके 120 बनने वाला है, तो उसमें अगर चार ओवर की बॉलिंग करती है ना तो चार ओवर में ज़्यादा से ज़्यादा देंगी तो आप लोगों को 15 से 18 रन दे सकती हैं, तो इकॉनमी के भी पॉइंट अच्छी खासी दे सकती हैं, ठीक है। बाकी रोशन कोंच की बात करते हैं तो इनको भी ड्रॉप ही करके चलना है, बैटिंग क्रम नीचे है, कुछ खासा की भी नहीं है इन्होंने पास्ट में। पनीता माया की बात करते हैं, आ, देखो पार्ट टाइम बॉलिंग करती है, यहाँ पे 22 रन एक विकेट, ज़्यादातर मैचों में बैटिंग आती नहीं है तो ड्रॉप ही करके चल सकते हो आप लोग इनको भी। बाकी सुलेपोन लोमी की बात करते हैं, फॉर्म एज अ बॉलर बहुत अच्छा इन्होंने दिखाया हुआ है।
हेड टू हेड में भी तीन मैच में पाँच विकेट इनके नाम है। स्टेट्स टी ट्वेंटी में तिरसठ मैच में तिरसठ विकेट इनके नाम है, तो ऑन एन एवरेज एक विकेट निकाल के दे सकती हैं। तिचपेचा पुतवोंग जो भी नाम है आप यहाँ से देख लेना, ठीक है। एज अ बॉलर चार विकेट, दो विकेट, एक विकेट, अच्छा फॉर्म है, आप लेके चल सकते हो। ओवरऑल बावन मैच में अड़सठ विकेट इनके नाम है, तो विकेट टेकर नेचर की ये बॉलर है, टीम की कैप्टन है। बाकी ओनीचा कम्पोचू, इनका भी रिसेंट फॉर्म बहुत अच्छा है, पचासी मैच में ओवरऑल सतहत्तर विकेट इनके नाम है। सुनीता चतुरुंगतना, जो भी नाम है भाई देख लेना, नाम बहुत टफ टफ है, तो एक बार आप अच्छे से नाम यहाँ पे समझ लेना। तो रिसेंट फॉर्म की बात करते हैं तो उतना कुछ खासा है नहीं, विकेट नहीं निकाल पा रही हैं। बाकी तेईस मैच में ओवरऑल तेरह ही विकेट इनके नाम है, उतना विकेट टेकर नेचर की बॉलर है नहीं। बाकी जो भी खिलाड़ी बेंच पे हैं आप चाहो तो यहाँ से देख सकते हो। हेड टू हेड में एक ही दो मैच खेले गए हैं, तो उतना ज़्यादा कोई खासा रिकॉर्ड मेरे ख्याल से मैटर करेगा नहीं। सेफ कैप्टन वाइस कैप्टन यहाँ पे मास इल्सा, नताया बोचतम, चिंदी सुतरुंग। बाकी मैं आप लोगों को अपनी ओपिनियन बता दूंगा, ये रिस्की चॉइस है, लेकिन मैं कहूँगा यार ग्रैंड लीग में भी सेफ ही कैप्टन वाइस कैप्टन जाओ, क्योंकि वुमेंस क्रिकेट है, एक दो ही खिलाड़ी आप इधर उधर रोटेशन करके अच्छी रैंक ला सकते हो। बाकी चलिए आज के मैच के लिए हमारी क्या कुछ टीम बन के रेडी हो रही है, ज़रा उस पर नज़रें डालते हैं। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं विकेट कीपर ऑप्शन से। उससे पहले देखो आप लोग वीडियो को फुल वॉच ज़रूर करना, तभी जो चीज़ें मैं बताऊंगा समझाऊंगा अच्छे से समझ पाओगे। बाकी telegram चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में यहाँ पे ज़रूर आ जाना, क्योंकि टॉस के बाद जो भी अपडेट होगी आपको यहीं पे मालूम चल पाएगी। और अगर लिंक वर्क ना करे तब क्रिक टू फाइव एट जीरो आप चाहो तो सर्च करके भी आ सकते हो। पहले ट्राई करना, लिंक से ही आना, लिंक वर्क करता है, ठीक है। चलो विकेट कीपर में देखो जो भी नाम है भैया, इनका नाम इन लोगों का बहुत टफ टफ है, ठीक है। आ, नानपत कोंचुरुनकान की जो भी नाम है मैंने इनको ले लिया है। डब्ल्यू जूलिया का विकल्प है, आप इनके साथ जा सकते हो because ये भी ओपन करेंगे। बैटिंग सेक्शन से मजबूरी है, ये हंटर को लेके चलिए, बाकी कोई सोचना नहीं है, ठीक है। जो इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं वो ऑलराउंडर सेक्शन में ही दिए गए हैं, जहाँ पे बूचतम, एम इल्सा और इंपॉर्टेंट है, डब्ल्यू दुर्गिसम इंपॉर्टेंट है, सी सी सुतरुंग ये भी इंपॉर्टेंट है। बाकी एम इस्माइल को लेके चल रहा हूँ, ए हामिज को लेके चल रहा हूँ, ठीक है। ये छः छः ऑलराउंडर बहुत इंपॉर्टेंट है, ड्रॉप मत करना। बाकी बॉलिंग सेक्शन से ओ कंपोचूचू और टी टी पुतवोंग और एस मानीवनन, ठीक है। ये मतलब तीनों इंपॉर्टेंट है। अभी यार बोल दिया जाना किसी खिलाड़ी का स्पेलिंग लिखने के लिए तो वो साला लिखना बहुत मुश्किल हो जाएगा, इतना टफ टफ नाम है ना कि क्या बताऊँ। तो ये कुछ ग्यारह खिलाड़ियों की बेस्ट टीम बन के रेडी हो रही है, जो कि फाइनल टीम नहीं है। जैसे मैंने कहा कि telegram पे ही आप लोगों को टॉस के बाद पता चल पाएगा, क्योंकि हो सकता है इसमें चेंजेस हो। अब मैं मान के चल रहा हूँ कि सौ रन से लेकर एक सौ बीस रन आप लोगों को बनता हुआ दिख सकता है। आ, मतलब सौ रन एवरेज एक सौ बीस तीस बनेगा तो समझ लो हाईएस्ट स्कोर बन रहा है। अदरवाइज हो सकता है अस्सी नब्बे रन भी बना के टीम ऑल आउट हो जाए। तो विकेटें अच्छी खासी गिरने वाली हैं, तो जो भी मुझको लगता है बॉलर्स अपने चार चार ओवर कंप्लीट करेंगे। बैटिंग से किसी से कुछ ज़्यादा उम्मीदें नहीं है, बॉलर जो बॉलिंग से विकेट लेने वाले हैं, क्योंकि एक विकेट के पच्चीस से तैंतीस पॉइंट तो ईजिली मिल ही जाएंगे। तो जहां पे क्या कैप्टन बूचतम को बना के जा रहा हूं, वाइस कैप्टन डब्ल्यू दुर्गे दुर्गिस्कम को बना रहा हूं, बाकी एम इल्सिया का विकल्प है और सी सुतरुंग का विकल्प है। आप इन चारों में से किसी के साथ जा सकते हो। तो फिलहाल कुछ इस प्रकार की टीम बनकर रेडी हो रही है। आप चाहो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो, जब से के लिए कॉन्टेस्ट ज्वाइन कर सकते हो। बाकी जो भी telegram पे अपडेट आएगा मैं आपको बता दूंगा। तो उम्मीद है वीडियो आप लोगों को पसंद आई। खिलाड़ियों के बारे में आप लोग अच्छे से समझोगे। वैसे रिस्की मैच है, मतलब थोड़ा सा इस चीज़ का ध्यान रखना। तो telegram पे आप लोगों को अपडेट करूंगा। मिलते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।